ramayan में एक ऐसा प्रसंग है जिसमें mata sita ke Bhai के बारे में बताया गया है, लेकिन बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं। क्या आप जानते हैं कि mata sita ke Bhai kaun the? ramayan में कई सारे ऐसे प्रसंग हैं जो सीता जी के जन्म से लेकर उनके अंतिम समय तक के सफर को बयां करते हैं, लेकिन सीता जी से जुड़े एक अहम रिश्ते की जानकारी बेहद कम लोगों को है। ये सभी जानते हैं कि माता सीता जी का जन्म नहीं हुआ था, बल्कि वो राजा जनक को एक खेत में मिली थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सीता जी के एक भाई भी थे? तो चलिए जानते हैं ramayan से जुड़ा ये प्रसंग जिसमें Sitaji ke Bhai का परिचय मिलता है। भगवान राम और सीता जी के विवाह में सभी देवों सहित ब्रह्मा और भगवान शिव भी रूप बदलकर मौजूद थे। कोई भी इस विवाह को देखने का मौका छोड़ना नहीं चाहता था। इस विवाह में सभी देवगण मौजूद थे। इस बात की जानकारी प्रभु श्री राम सहित महर्षि वशिष्ठ और राजर्षि विश्वामित्र को भी थी। विवाह विधि शुरू हो गई। विवाह का मंत्रोच्चार चल रहा था और उसी बीच कन्या के भाई द्वारा की जाने वाली विधि आई। इस विधि में कन्या का भाई कन्या के आगे आगे चलते हुए लावे का छिड़काव करता है। विवाह पुरोहित ने जब इस रस्म के लिए कन्या के भाई को बुलाने को कहा तो Sita माता के भाई ना होने के कारण सभी संशय में पड़ गए। सीता जी धरती माँ की संतान थीं, क्योंकि वो मिट्टी से जन्मी थी और इस कारण उनका कोई भी भाई बहन नहीं था। राजा जनक को समझ नहीं आ रहा था कि यह रस्म आखिर कैसे पूरी करी जाए। अपनी पुत्री के विवाह में इस प्रकार की बाधा पड़ता देखकर पृथ्वी माता भी बहुत दुखी हुई। सब कोई उपाय सोच ही रहा था कि अचानक से एक सांवले रंग का युवक उठा और उसने इस विधि को पूरी करने के लिए आज्ञा मांगी। इस प्रकार एक अनजान व्यक्ति को इस रस्म को निभाने को आता देखकर राजा जनक दुविधा में पड़ गए। जिस व्यक्ति के कुल, गोत्र का, परिवार का कुछ अता पता ना हो, उसे कैसे अपनी पुत्री के भाई के रूप में स्वीकार कर सकते थे? उन्होंने उस युवक से उसका कुल, परिचय और गोत्र पूछा। इस पर मंगल देव ने मुस्कुराते हुए कहा, महाराज, मैं अकारण ही आपकी पुत्री के भाई का कर्तव्य पूर्ण करने को नहीं उठा हूँ। मैं इस कार्य के लिए सर्वथा योग्य हूँ। अगर आपको कोई शंका हो तो आप महर्षि वशिष्ठ और विश्वामित्र जी से इस विषय में पूछ सकते हैं। दरअसल वो युवक और कोई नहीं बल्कि स्वयं मंगल देव थे, जो वेश बदलकर नवग्रहों सहित श्री राम जी का विवाह देखने वहां आए थे। mata sita का जन्म पृथ्वी से हुआ था और मंगल भी पृथ्वी के ही पुत्र थे। इस नाते mata sita ke Bhai हुए। वो पृथ्वी माता के संकेत पर ही इस विधि को पूर्ण करने के लिए आगे बढ़े थे।
उस युवक की बात सुनकर राजा जनक ने महर्षि वशिष्ठ और विश्वामित्र से इसके बारे में पूछा। वे दोनों तो सब जानते थे, इसलिए उन्होंने इसकी आज्ञा दे दी। इस प्रकार मंगलदेव ने देवी सीता के भाई के रूप में सारी रस्में निभाई। तो दोस्तों, इस प्रकार से मंगलदेव जी सीता माता के भाई हुए। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।